Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 19th of June 2021. तो गाइस आज है तारीख 19 जून 2021। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। नाउ बढ़ते हैं आगे। और गाइज अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वहां से जाकर आप लोग इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। और यह है मेरी Instagram ID Deepak Yadav education, यहाँ पर जाकर मुझे फॉलो कर लेना और अपनी जितनी भी क्वेरीज हैं मुझसे यहाँ पर आप लोग पूछ सकते हो। इसका लिंक भी अगेन नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। तो चलो शुरुआत करते हैं, देखेंगे आज के टॉप न्यूज आर्टिकल्स को। जितने भी आर्टिकल इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे सिर्फ और सिर्फ टू the point यहां पर हम लोग बात करने वाले हैं। तो ये आ जाता है आज का सबसे पहला आर्टिकल, काफी इंपॉर्टेंट है, लेकिन इसको डिस्कस करने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो क्वेश्चन क्या है वो आप लोगों को स्क्रीन पर नीचे की साइड दिख रहा होगा। अगर आप लोगों ने कल वाला Daily Current Affairs का वीडियो देखा है तो इस क्वेश्चन को ईजिली आप लोग सॉल्व कर पाओगे, क्योंकि क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। बात क्या करी गई है, जो वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स 2021 रिपोर्ट अभी हाल ही में न्यूज में देखने को मिली थी, ये किसके द्वारा रिलीज करी गई है ये आपको बताना है। पहला ऑप्शन है World Economic Forum, second Charities Aid Foundation, third Amnesty International या फिर फोर्थ इनमें से कोई नहीं। सही आंसर सभी लोगों को नीचे कमेंट करना है क्योंकि क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। नाउ आ जाते हैं पहले आर्टिकल की तरफ। तो यहां पर बात करी गई है जलगांव के बनाना के बारे में। जलगांव एक डिस्ट्रिक्ट है महाराष्ट्र के अंदर, तो वहां के जो केले हैं वो काफी पॉपुलर हैं। एटलीस्ट अगर हम बात करें तो 2016 से ही जो है इनको जीआई टैग मिल चुका था 2016 में। अब न्यूज़ क्या है, न्यूज़ ये है कि ये जो जलगांव बनाना है इनको एक्सपोर्ट किया गया है दुबई में, तो उस वजह से न्यूज़ के अंदर आए हैं। अब इसके रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट डेटा है जो कि आप लोग अपने एग्जाम में भी इस्तेमाल कर सकते हो, मेंस आंसर राइटिंग में भी इस्तेमाल कर सकते हो अगर कुछ इस टाइप का क्वेश्चन आता है तो। तो अगर हम बनाना के प्रोडक्शन को लेकर बात करें तो इंडिया जो है दुनिया का एक लीडिंग प्रोड्यूसर माना जाता है। लगभग 25% तक भारत भी कंट्रीब्यूट करता है in the production of bananas. और उसके बाद जो आप कह सकते हो कि मेन रीजन है जहां जहां पर ये बनाना का प्रोडक्शन किया जाता है भारत में, वो है ट्रॉपिकल, सब ट्रॉपिकल और कोस्टल रीजन। उसके बाद एक दिल जो लास्ट वाला पॉइंट है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आंध्र प्रदेश जो है एक लार्जेस्ट प्रोड्यूसर माना जाता है भारत के अंदर बनाना का। उसके बाद आंध्र प्रदेश के बाद और भी बहुत सारे स्टेट्स आते हैं जैसे कि गुजरात, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, केरला, उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, ये सब भी आते हैं। और ये जो सारे स्टेट्स हैं ये सारे स्टेट्स मिलकर लगभग 70% तक कंट्रीब्यूट करते हैं बनाना के प्रोडक्शन में हमारे पूरे देश के अंदर। तो आप समझ सकते हो कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंस इनको मिल जाता है। नाउ अब एक्सपोर्ट से रिलेटेड कुछ बातें करें तो कंट्री का जो बनाना एक्सपोर्ट है वो पिछले कुछ टाइम में काफ़ी तेज़ी से बढ़ता हुआ नजर आया है और लगभग ज़्यादातर हमने बनाना को जो एक्सपोर्ट किया है वो इंडिया से वेस्ट एशियन वाली कंट्रीज़ को किया है और साथ ही साथ नॉर्थ अफ्रीकन कंट्रीज़ को किया है, जैसे कि यूएई हो गया, Bahrain, Egypt, Saudi Arabia, Qatar, Iran, यहाँ सभी जगह पर ज़्यादातर बनाना को एक्सपोर्ट किया गया है। ये डेटा काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इसको ध्यान रख सकते हो।
नाउ आते हैं आर्टिकल नंबर सेकंड की तरफ। यहाँ पर बात करी गई है एडीएम एम प्लस के बारे में। ये क्या है? डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने क्या करा था, अभी एक मीटिंग एड्रेस करी है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू, और वो मीटिंग क्या है? आसियान की जो defence ministers meeting plus, ADMM की फुल फॉर्म है ASEAN defence ministers meeting plus. तो ये जो है इस मीटिंग, ये मीटिंग करी गई वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू, और इसमें बताया गया जो टेररिज्म वगैरह है आज के टाइम पर, रेडिकलाइजेशन है, ये काफ़ी खतरा पैदा हो चुका है, ये एक तरीके से खतरा बन चुका है हमारे दुनिया के लिए। तो इसको कहीं ना कहीं ख़त्म करना है, इसको कैसे टैकल करना है, उन सबको लेकर बातचीत करी गई है इस वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जो मीटिंग हुई थी उसके अंदर। अब अगर हम बात करें आसियान के बारे में तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। आसियान के अंदर आपको 10 कंट्रीज देखने को मिलेंगी, लेकिन उन 10 कंट्रीज के अंदर अगर आप लोग ये 8 कंट्री और जोड़ देते हो तो उसको यहाँ पे बोला जाता है ASEAN defence ministers meeting plus, ठीक है। इसको एडीएम प्लस प्लस बोला जाता, एडीएमएम प्लस बोला जाता है। ओके, तो आपको ध्यान रखना है इस 10 के अंदर आप अगर ये 8 कंट्रीज ऐड कर दोगे तो ये एडीएमएम प्लस बन जाएगा। चलो और अच्छे से क्लियर करेंगे। पहले हम लोग आसियान के बारे में पढ़ेंगे। यह आर्टिकल आपका जीएस पेपर 2 के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है। जीएस पेपर 2 में आपके बहुत सारे टॉपिक्स देखने को मिलेंगे और उसमें से एक दो टॉपिक ये हैं जैसे कि बायलैटरल ग्रुपिंग एंड एग्रीमेंट हो गया या फिर इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस हो गए, तो यहाँ से आप लोग इसको रिलेट कर सकते हो। नाउ यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं इसके बारे में तो आसियान की फुल फॉर्म है association of South East Asian nation. Okay, अब यहाँ पे क्या क्या बातचीत होती है, ये जो ग्रुप्स हैं, ये जो कंट्रीज हैं इसके अंदर, वो सब मिलकर क्या काम करती हैं, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल और सिक्योरिटी कॉपरेशन के ऊपर काम करती हैं, इनको प्रमोट करते रहती हैं। उसके बाद ये आपको ध्यान रखना है, आसियान को एस्टेब्लिश किया गया था एट्थ ऑफ अगस्त 1967 के अंदर, कहाँ पर, बैंकॉक में। ओके, नाउ फाउंडिंग फादर्स कौन है आसियान के, तो वो है Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore and Thailand. इनने इन्होंने मिलकर जो है इसको पूरी तरह से खोजा था। आज के टाइम में आसियान के अंदर 10 मेंबर आपको देखने को मिलेंगे, वो कौन कौन से हैं, Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, the Philippines, उसके बाद सिंगापुर, थाईलैंड और वियतनाम। जैसे मैंने आपको बताया था ये 10 कंट्रीज हैं। चेयरमैन की बात करें तो हर कंट्री जो है रोटेट करती रहती है और हर साल जो है इसकी मीटिंग होती रहती है और हर साल जो है ये रोटेशन चलता रहता है। कभी कोई कंट्री जो है चेयर करेगी और फिर नेक्स्ट ईयर दूसरी कंट्री चेयर करेगी, ऐसा रोटेशन जारी रहता है। आसियान की अगर हम बात करें तो दुनिया भर में इनका काफ़ी बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन है, लगभग 650 मिलियन पीपल आपको देखने को मिलेंगे इन 10 की 10 कंट्रीज़ को अगर हम कंट्रीब्यूट करें तो। उसी के साथ ये 10 की 10 कंट्रीज़ मिलकर ये जो ग्रुप बनाती हैं आसियान, इसका आप कह सकते हो कि लगभग जो जीडीपी है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है, वो आपको 2.8 ट्रिलियन यूएस डॉलर्स का देखने को मिलेगा। ये आपको ध्यान रखना है। देखो यहाँ पे मैंने 10 कंट्रीज़ का नाम बताए थे, वो 10 कंट्रीज़ आपको ये देखने को मिल जाएंगी। इसके अंदर अगर आप 8 कंट्रीज़ ये ऐड कर दोगे, जैसे कि Australia, US, India, South Korea, Japan, China, New Zealand और रशिया, तो ये हो जाएगा ADMM plus. तो इन दोनों के बीच में डिफरेंस याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों से बन सकता है।
नाउ ये ADMM plus क्या है मैंने आपको बता दिया, इसके अंदर 8 डायलॉग पार्टनर्स है जो कि ऐड करे गए हैं। अब आपको ध्यान ये रखना है कि ये जो 15वां एशियन डिफेंस मिनिस्टर मीटिंग हुआ है, इसको होस्ट किसने किया? इसको होस्ट किया है ब्रुनेई ने, और इस साल जो है चेयर भी यहाँ पर आसियान को ब्रुनेई ही कर रहा है, ठीक है। उसी के साथ यहाँ पर यह भी ध्यान रखना है, इस मीटिंग के अंदर जो बातचीत हुई है, इस मीटिंग का मेन मकसद ये है कि जो सिक्योरिटी है या फिर डिफेंस कोऑपरेशन है, शांति बनाने के लिए, एक स्टेबिलिटी बनाने के लिए रीजन के अंदर, रीजन का विकास करने के लिए, तो उसके लिए लोग वर्क करते हैं। ओके, अब यहाँ पे एक चीज़ ये भी आती है कि ये जो ADMM plus है, इसका कॉन्सेप्ट शुरू कहाँ से हुआ था? इसका कॉन्सेप्ट शुरू हुआ था हनोई के अंदर, जो वियतनाम के अंदर हनोई है, वहाँ से जो है सबसे पहली बात ये प्रारंभ किया गया साल 2010 में। ओके, नाउ आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, यहाँ पर बात करी गई है दामिनी के बारे में। दामिनी क्या है? ठीक है, ये कोई मूवी वाला नहीं है, यहाँ पर ये बेसिकली एक ऐप है, फ़ोन के अंदर जो एप्लीकेशन होती है ना, उसी तरीके की एप्लीकेशन है जो कि आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स देगी। कैसे, आगे मैं बात करूंगा। तो जो हमारे होम मिनिस्टर हैं श्री अमित शाह जी, इन्होंने यहाँ पर एक तरीके से पब्लिसिटी दी है लोगों को, में ज़्यादातर ये फैलाया है, अवेयरनेस फैलाया है अलग अलग ऐप्स के बारे में। लेकिन ये जो सारे ऐप्स हैं सब एक कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, वो किसके लिए हैं? वो वेदर फोरकास्टिंग के लिए है, मतलब कि मौसम का अनुमान लगाना, कैसा मौसम रहने वाला है, उसके उन ऐप्स को जो है प्रमोट किया गया एक तरीके से हमारे होम मिनिस्टर जी के द्वारा। तो यहाँ पे ऐप्स कौन कौन से हैं? वो है उमंग है, रेन अलार्म है और जो है दामिनी है। लेकिन दामिनी को ज़्यादा प्रमोट किया गया, इसको ज़्यादा पब्लिसिटी मिली है, तो उसी वजह से ये दामिनी न्यूज़ के अंदर है। तो आपको देखना यह है कि ये जो दामिनी ऐप है इसका काम क्या है। इसका काम यह है जो बिजली कड़कती है, ठीक है, उसको मॉनिटर करना और आपको अलर्ट्स देना, बार बार आपको अलर्ट्स देती रहेगी। लगभग 20 से 40 किलोमीटर के अंडर का ये चीज़ें आपको रेटिफाई करके बताता रहेगा, उसके अंडर की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी, जो कि काफ़ी बेनिफिशियल है। और यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो यह है, अगर बिजली का कहीं पे स्ट्राइक होने वाला है, गिरने वाली है, तो तीन घंटे पहले आपको इसके बारे में नोटिफिकेशन मिल जाएगा और एक तरीके से आपको वार्निंग मिल जाएगी, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। आप जो लोगों की जान बचा सकते हो, प्रॉपर्टी भी बचा सकते हो, लॉस भी कम होगा इससे, ये बेनिफिट मिलेगा। अब ये जो ऐप है इसको किसने बनाया है, तो इसको डेवलप करा गया है Indian Institute of Tropical Meteorology के द्वारा, जिसको हम लोग IITM Pune बोलते हैं, ठीक है। साथ ही साथ earth science earth system science organisation के द्वारा यहाँ पर इसको बनाया गया है। लॉन्च कब करा गया था इसको? साल 2020 में किया गया था। पब्लिसिटी इसको इतनी मिली नहीं, तो वापस इसको पब्लिसिटी दी गई है, इस वजह से ये न्यूज़ के अंदर है। आते हैं फोर्थ आर्टिकल की तरफ। एक और important article sea turtle day के बारे में बात करी गई है। वर्ल्ड सी टर्टल डे को सेलिब्रेट किया गया था 16 जून को, और यहाँ पे सेलिब्रेट करने के पीछे का मकसद यही था कि हर एक इंसान को हम लोग एजुकेट कर सकें कि आज के टाइम पे जो समुद्र के अंदर ये टर्टल देखने को मिलते हैं, इनको प्रोटेक्ट करने की ज़रूरत है, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा खतरे में देखने को मिल जाते हैं। नाउ जो ये टर्टल्स हैं, ये आप कह सकते हो दुनिया के सबसे पुराने रेप्टाइल ग्रुप से बिलोंग करते हैं, ठीक है, जो कि आज के टाइम पर आपको देखने को मिलेंगे। इनफैक्ट ये बोला जाता है कि जो छिपकली और सांप के आने से पहले भी यहाँ पर ये टर्टल्स देखे गए हैं सबसे पहले। उसके बाद ये भी चीज़ है कि अपना जो ये टर्टल है, ये जो अपने पहले कुछ साल होते हैं, यानी कि मतलब सबसे पहले स्टार्टिंग के कुछ साल होते हैं ये लोग, उनको इनके जो पहले कुछ साल होते हैं उसको लॉस्ट ईयर बोला जाता है, ठीक है। लॉस्ट ईयर क्यों बोला जाता है? क्योंकि ये अपने लगभग 20 साल जो है स्टार्टिंग के वो समुद्र के अंदर ही बिताते हैं, उस वजह से इसको लॉस्ट ईयर बोला जाता है। तो आपको ये इसके बारे में ध्यान रखना है, छोटी सी इन्फॉर्मेशन है। फिर उसके बाद एक उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये है कि सात प्रजातियां देखने को मिलती हैं सी टर्टल की, जो समुद्र के अंदर टर्टल पाए जाते हैं, इसकी सात प्रजातियां खासकर देखने को मिलती हैं। वो प्रजातियां कौन कौन सी हैं यहाँ पे आपको देख सकते हो, एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो कि आप स्टोर करके रख सकते हो अपने पास, वो है loggerhead, green leatherback, hawksbill, olive ridley, जो कि काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ के अंदर रहता है। ऑलिव रिडले के बारे में आपको पढ़ के चलना ही है, यहाँ से डेफिनेटली इस बार क्वेश्चन बनेंगे बहुत सारे एग्जाम्स में। फिर उसके बाद कैम्प्स रिडले न्यूज़ में रहता है, फिर आता है फ्लैट बैक, ठीक है। ये सारे आप कह सकते हो सात बेसिकली ये सी टर्टल है जो कि बोले जाते हैं कि ये मेन प्रजातियां हैं। उसके बाद इन सात के अंदर से दो प्रजातियां तो ऐसी हैं जो कि क्रिटिकली इंडेंजर्ड के अंदर में आती हैं, और वो दो प्रजातियां कौन सी हैं, वो हैं हॉक्सबिल और कैम्प्स रिडले। ये मतलब पूरी तरह से खत्म हो चुकी है, इनकी जनसंख्या बहुत ज़्यादा कम बची है, इनको प्रोटेक्ट करने की बहुत ही ज़्यादा आवश्यकता है। अब अगर हम बात करें कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, तो जो सी टर्टल्स है इंडिया के अंदर, सबसे पहली बात यहाँ पे आपको ये देखना है कौन कौन से टर्टल्स कहाँ कहाँ पर ज़्यादातर देखने को मिलते हैं। तो ज़्यादातर जो टर्टल्स हैं वो भारत के अंदर कोस्टल स्टेट्स के अंदर देखने को मिलते हैं, ऐसे राज्य जहां पर आप कह सकते हो बीचेस वगैरह, तट वगैरह ज़्यादा देखने को मिले, जैसे कि ओडिशा हो गया, चेन्नई हो गया, महाराष्ट्र हो गया, इनको कोस्टल कोस्टल स्टेट्स बोला जाता है। तो यहाँ पर ये ज़्यादातर देखने को मिलते हैं। नाउ जो ये कंट्री है यानी इंडिया, यहाँ पे आपको बहुत सारी वैरायटीज़ देखने को मिलेंगी। बेसिकली पांच एग्जीक्यूटिव एग्जीक्यूसाइड वैरायटीज़ देखने को मिलेंगी टर्टल्स की, और वो पांच इंपॉर्टेंट वैरायटीज़ कौन सी हैं। सबसे पहले आपको ऑलिव रिडले टर्टल देखने को मिलेगा, इसका साइंटिफिक आगे नाम दे रखा है। उसके बाद ग्रीन टर्टल, उसके बाद उसके बाद हॉक्सबिल टर्टल, लेदरी टर्टल और ईस्टर्न मड टर्टल, ये सारे टर्टल्स आपको देखने को मिल जाते हैं भारत के अंदर और मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये। और इंडिया के अंदर जो सबसे ज़्यादा फेमस है वो ग्रीन सी टर्टल है, क्योंकि इसका जो शेल होता है, ऊपर का शेल आप समझते हो ना, टर्टल का जो ऊपर का यहाँ पे इस तरीके से शेल बना हुआ होता है, ये बहुत हार्ड होता है। जो ग्रीन सी टर्टल होता है इसका बहुत भारी शेल होता है, बहुत ठोस होता है। और ये टर्टल लगभग 120 सेंटीमीटर तक आप कह सकते हो ये लंबा होता है। इसका वजन 136 से लेकर एक सौ उनचास किलो तक का होता है वजन, तो आप समझ सकते हो 150 किलो का ये टर्टल देखने को मिलता है, मतलब साइज में भी काफ़ी ज़्यादा ह्यूज होगा। नाउ आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ, ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है बट ये न्यूज़ में था तो हम लोग को मालूम होना चाहिए। ये क्या है, यहाँ पे जो व्यक्ति आप देख रहे हो ये ये इनकी पूरी फैमिली है, ठीक है, ये पूरी फैमिली इनकी, कितने लोग हैं मैं अभी आगे आपको बताऊंगा, लेकिन ये जो व्यक्ति हैं इनका नाम है जॉन, ठीक है, जी Z I O N, Zion ये बोला गया है। और बेसिकली यहाँ पर हुआ क्या है, इनकी डेथ हो गई है, ठीक है। और ये हेड रह चुके हैं एक तरीके से दुनिया में सबसे बड़ी फैमिली के हेड रह चुके हैं, ठीक है। इनकी उम्र हो गई थी 76, लेकिन इनकी डेथ हो गई है। मैं ज़्यादा कुछ यहाँ पे नहीं बता रहा हूँ क्योंकि ज़्यादा आर्टिकल इंपॉर्टेंट लग नहीं रहा है।
बट एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन ये दे देता हूँ कि इनकी फैमिली के अंदर कौन कौन था। जो ये जान ए चना है, इनका नाम है जान ए चना, तो आपको ध्यान रखना है। इनकी फैमिली में लगभग एक सौ इक्यासी मेंबर्स हैं, सबके सबके सब एक ही छत के अंदर रहते थे, अभी भी रहते होंगे, ठीक है। अभी फिलहाल इनकी डेथ हुई है, उस वजह से ये न्यूज़ के अंदर हैं। इनकी थर्टी नाइन वाइफ्स हैं, नाइन्टी फोर चिल्ड्रन है, थर्टी थ्री ग्रैंड चिल्ड्रन है और एक ग्रेट ग्रैंड चिल्ड्रन है। तो आप ये देख सकते हो एक सौ इक्यासी लोगों का पूरा परिवार है जो कि एक छत के नीचे रहता है। कैसे रहते होंगे, इमेजिन। आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पर बात करी गई है फ़कीर मोहन सेनापति जी के बारे में। यहाँ पे जिनका आप पिक्चर नीचे देख ही रहे होंगे और आप कह सकते हो कि लगभग एक सौ तीन यहाँ पे डेथ एनिवर्सरी सेलिब्रेट करी गई है इनकी, ठीक है। इनकी डेथ हुई थी चौदह जून नाइनटीन एटीन में, तो उसी वजह से ये पर्टिकुलर पर्सन भी न्यूज़ के अंदर है। तो इनके बारे में पढ़ लेंगे क्योंकि यहाँ से डेफिनेटली क्वेश्चन बन सकता है, क्योंकि अगर हम बात करें यूपीएससी को छोड़कर और भी बहुत सारे एग्जाम्स जो हैं वनडे एग्जाम्स, वहाँ पर इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी उनके सिलेबस में है, ठीक है। तो वहाँ से क्वेश्चन हर साल बनते हैं, चाहे आप कोई सा भी पेपर देख लो तो अभी भी चांसेस हैं कि बन जाए। तो ये जो फ़कीर मोहन सेनापति जी हैं, इनका जन्म और डेथ वहाँ पे लिखा हुआ है, जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, बट ये ध्यान रखना है ये एक इंडियन राइटर थे, पोएट थे, फिलोसोफर थे, सोशल रिफॉर्मर थे और जो है आप कह सकते हो कि इनको अक्सर जो है रेफ़र किया जाता है एज अ उत्कल बैस कवि के तौर पे जो है इनको बोला जाता है। और बोला यह जाता है कि जो उड़िया नेशनलिज्म है और जो उड़िया लिटरेचर है उसके फादर ये फ़कीर मोहन सेनापति जी ही हैं, ठीक है। तो इनको father of Odia nationalism and modern Odia literature भी बोला जाता है। इन्होंने एक लीडिंग रोल प्ले किया था कहाँ पर, ओडिया लैंग्वेज को एक अलग से पहचान देने में। यानी ओडिया लैंग्वेज को पहले इतनी पहचान मिली नहीं थी, लेकिन इसको अलग से पहचान दी गई है इन व्यक्ति के द्वारा। उसके बाद इनको यहाँ पर आप कह सकते हो कि ये जाने जाते हैं क्योंकि इन्होंने बहुत सारी नोवेल राइटिंग को इंट्रोड्यूस किया, शॉर्ट स्टोरीज इंट्रोड्यूस करी, बायोग्राफीज जो हैं लिखी, लेकिन ये सब लिखा था ओडिया लिटरेचर के अंदर। दैट is why इन्होंने बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूट किया है ओडिया लिटरेचर के सेक्शन में। नाउ यहाँ पे आप कह सकते हो कि इनकी जो पहली नॉवल थी इंडियन नॉवल, उसका नाम था छा माना अथा गुना, ठीक है। तो यहाँ पर ये पहला इनका इंडियन नॉवल था और इन्होंने यहाँ पर उसके बाद और भी बहुत सारी चीज़ें लिखी थी, जैसे कि रेबाती लिखा है इन्होंने, ये इनकी शॉर्ट स्टोरी थी। फिर उसके बाद इन्होंने एक लंबी सी कविता लिखी थी जिसका नाम है उत्कल भ्रमणम, ठीक है। ये हुआ लिखी पहली बार अपीयर करी गई थी एटीन नाइन्टी टू में। तो ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, इसके बारे में आप ध्यान रख सकते हो। बेसिकली करना क्या है, इनका नाम ध्यान रखना क्योंकि एक सौ तीसरी एनिवर्सरी सेलिब्रेट करी गई थी, आपसे इसी के पर्पज से पूछा जा सकता है। फिर उसके बाद एक छोटी मोटी इन्फॉर्मेशन याद रख सकते हो, जैसे कि ये इंडियन राइटर थे और उड़िया लिटरेचर को इन्होंने काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया है। ओके, नाउ आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पर बात करी गई है डेडिकेटेड फ्राइट कॉरिडोर के बारे में। पहले हम लोग इसको आर्टिकल को समझने से पहले हम फ्राइट कॉरिडोर का मतलब समझते हैं। फ्राइट कॉरिडोर मतलब क्या होता है? देखो, एक तो यहाँ पे ट्रेन की ऐसी पटरी होती है और जो ट्रेन, एक तो ट्रेन वैसी चलती है जिसके अंदर पैसेंजर्स बैठते हैं, ठीक है। अब दूसरी ट्रेन ऐसी चलाई जाती है जिसके अंदर मालगाड़ी होती है, ठीक है, एक मतलब माल होता है उसके अंदर, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, मालगाड़ी बोलते हैं, ठीक है, जिसके अंदर गुड्स वगैरह ट्रांसपोर्ट किया जाता है।
अब होता क्या है, पैसेंजर वालों की लाइन तो अलग है, अभी फिलहाल होता क्या है, जो मालगाड़ी होती है गुड्स वाली ट्रेन वो भी उसी लाइन पर चलती है। तो होता क्या है कि यहाँ पर मालगाड़ी को रोक दिया जाता है, बाकी जो पैसेंजर वाली ट्रेन से उनको पहले निकाला जाता है, इस वजह से मालगाड़ी लेट पहुंचती है दूसरी जगह पर। अब उसी पर्पस की वजह से अलग से एक लाइन बना दी जाती है, अलग से एक कॉरिडोर बना दिया जाता है जिसके ऊपर सिर्फ और सिर्फ वही ट्रेन चलेगी जिसके अंदर गुड्स को ले जाया जाता है, यानी कि वही गाड़ी चलेगी जिसके अंदर माल जाया जाता है, ठीक है। मालगाड़ी चलती है सिर्फ और सिर्फ उन कॉरिडोर्स के ऊपर, तो उसको बोलते हैं हम लोग freight corridor. Okay clear. Now Indian army ने अभी हुआ क्या है, न्यूज़ ये है कि सक्सेसफुली एक इन्होंने ट्रायल कंडक्ट किया है, एक मिलिट्री ट्रेन चलाई है इन्होंने जिसके अंदर व्हीकल्स वगैरह रखे थे, एक तरीके से आप कह सकते हो टैंकर वगैरह रखे थे, इक्विपमेंट्स रखा था, और ये गाड़ी चलाई है। ये गाड़ी कहाँ से कहाँ तक चली है? ये चली है हरियाणा से राजस्थान तक। हरियाणा के जो रेवाड़ी जगह है, यहाँ पे जो मैं डॉट डॉट लगा रहा हूँ, वहाँ से चली है फुलेरा तक, यहाँ पर इस वाले रीजन तक ये ट्रायल किया गया है। ये बहुत सारा सामान लेके गई थी, तो उसके बारे में आपको ध्यान रखना है। नाउ अब इन फ्राइट कॉरिडोर्स के बारे में बात चली गई है कि देखो बहुत सारे फ्राइट कॉरिडोर्स के ऊपर कंस्ट्रक्शन चल रहा है। अभी यहाँ पर एक फ्राइट कॉरिडोर का ट्रायल हुआ है यहाँ पर, ये आप लोगों ने देखा। फ्राइट कॉरिडोर का मतलब यहाँ पे क्या है, बस मैंने इसी को समझाने के लिए ज़्यादातर इस आर्टिकल को लगाया था। नाउ यहाँ पे जो ये dedicated freight corridor corporation of India है, आज के टाइम पे ये बना रहा है कहाँ पर, एक वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्राइट कॉरिडोर बना रहा है, लगभग कितने किलोमीटर का, 1506 किलोमीटर का। उसके बाद ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्राइट कॉरिडोर भी बन रहा है, मतलब ये आप देख पाओगे वेस्टर्न साइड भी बन रहे हैं और ईस्टर्न साइड में भी कंस्ट्रक्शन चल रहा है। ये आप देख पाओगे यहाँ पे नीचे आपको सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, ठीक है। तो बेसिकली ज़्यादा कुछ नहीं है, कहाँ से कहाँ तक कॉरिडोर्स बन रहा है उसके बारे में बातचीत करी गई है। एक कॉरिडोर तो बहुत बड़ा यहाँ पे स्टार्ट हो रहा है, कहाँ से, लुधियाना से वेस्ट बंगाल तक। तो आप समझ सकते हो ईस्टर्न सेक्टर में यहाँ से लुधियाना से शुरू होगा वेस्ट बंगाल के दंकुनी जगह तक यहाँ पर एक कॉरिडोर चलेगा। एक तरीके से मालगाड़ी यहाँ से लेकर यहाँ तक आराम से सामान पहुँचा सकती है बिना कहीं रुके। ओके सिंपल। चलो अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पर बात करी गई है माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस के बारे में। तो जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, इन्होंने एक तरीके से पूरी तरह से सिंप्लीफाई कर दिया है कि अगर किसी माइक्रो स्मॉल मीडियम, आप कह सकते हो माइक्रो मीडियम स्मॉल को भी हैं, एंटरप्राइजेस होते हैं, छोटे मोटे बिजनेसेस होते हैं, उनको अगर रजिस्ट्रेशन कराना है तो अब प्रोसेस बहुत आसान हो चुका है। हर कोई जो है इसके अंदर रजिस्ट्रेशन करा सकता है, ऐसा यहाँ पर बताया गया। आपको किस चीज़ की रिक्वायरमेंट होगी, सिर्फ और सिर्फ पैन कार्ड की रिक्वायरमेंट होगी और आधार कार्ड की रिक्वायरमेंट होगी अगर आप लोगों को अपने एमएसएमई को रजिस्टर कराना है तो। और इससे क्या होगा, जो हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं उनके अंदर कहीं ना कहीं बूस्टअप मिलेगा, वो कहीं ना कहीं ग्रो होता हुआ नजर आएगा, ठीक है। उसी के साथ यहाँ पर यह भी बोला गया इसके लिए जो ये पर्पज़ है, एमएसएमई ज़्यादा आएँ, ज़्यादा रजिस्टर्ड हों, ज़्यादा बिजनेसेस खुलें, ज़्यादा हमारी इकॉनमी तेज़ी से ग्रो हो, उसके लिए गवर्नमेंट ने अनाउंस कर दिया है एक इंसेंटिव पैकेज। कितने रुपए का, 20 लाख करोड़ रुपए का यहाँ पर यह पैकेज स्टार्ट किया गया है अंडर दी आत्मनिर्भर भारत अभियान। तो ये आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पे एमएसएमई होते क्या है तो इसके ऊपर नजर मार लेते हैं सबसे पहले, तो ये आपको ध्यान देना है। देखो एमएसएमई की बात करें, यहाँ पे क्या है, माइक्रो स्मॉल sorry M S M E micro small medium enterprise, ठीक है। मतलब माइक्रो सबसे छोटे, स्मॉल थोड़े से बड़े, मीडियम स्मॉल वाले से बड़े। तो ये जो बिजनेसेस हैं इसको कैसे कैटेगराइज किया जा सकता है, तो यहाँ पे आप देख पाओगे जो माइक्रो एंटरप्राइज होते हैं इनकी इन्वेस्टमेंट की लिमिट होती है एक करोड़ तक, ठीक है। अब यहाँ पे इसको बढ़ाकर एक से एक से पाँच करोड़ तक कर दिया गया है। और उसी तरीके से जो आप कह सकते हो स्मॉल एंटरप्राइज होते हैं इनकी लिमिट कितनी होती है, इनकी लिमिट होती है दस से पचास करोड़ तक की। अब मीडियम एंटरप्राइज होते हैं इसके इनके भी अमाउंट को बढ़ा दिया गया है। मीडियम एंटरप्राइज का जो इन्वेस्टमेंट लिमिट है वो पचास से ढाई सौ करोड़ कर दिया गया है, तो ये आपको देखने को मिलेगा। यानी कि जो माइक्रो हैं वो छोटे एंटरप्राइज हैं, मीडियम जो है वो उससे बड़े एंटरप्राइज हैं, और स्मॉल जो सॉरी स्मॉल जो है वो माइक्रो वाले से थोड़े से बड़े हैं, और जो मीडियम वाले हैं वो आप कह सकते हो स्मॉल से बड़े हैं, ठीक है। ज़्यादा कंफ्यूजन नहीं पालना है। माइक्रो एम एस एम ई, ठीक है, माइक्रो छोटे वाले और स्मॉल माइक्रो से बड़े वाले और मीडियम स्मॉल से बड़े वाले, ठीक है। ऑब्वियस सी बात है जितना बड़ा बिजनेस होगा उसके अंदर उतना इन्वेस्टमेंट लगेगा, उसके हिसाब से आप इन्वेस्टमेंट वगैरह कर सकते हो, जो भी लिमिट वगैरह है वो यहाँ पर बता दी गई है। ओके क्लियर ना आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पर यह आर्टिकल बेकार है, इसको हम लोग स्किप करेंगे, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, इस वजह से इसको हम लोग स्किप कर देंगे ना। नहीं आते हैं यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। पिछला वाला आर्टिकल बेकार था, ठीक है, इस वजह से फिर कोई बात नहीं, मैंने यहाँ पर लगा दिया था। पीडीएफ में रीड करना चाहो तो रीड कर लेना, पीडीएफ आपको टेलीग्राम से मिल ही जाएगा। नाउ यहाँ पे जो लास्ट आर्टिकल आज का वो बात करता है नेटो के बारे में। नेटो पिछले दिनों से काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ के अंदर देखने को मिल रहा है और हो सकता है कि नेटो के रिगार्डिंग क्वेश्चन भी आपसे एग्जाम में बन जाए। तो 2021 के समिट का स्टेटमेंट यहाँ पर यह बताता है, जो नेटो के लीडर्स हैं उन्होंने एक तरीके से बहुत कुछ बातचीत करी है और साथ ही साथ इन्होंने सबसे बड़ी बात अभी नेटो न्यूज़ में भी था, क्यों? क्योंकि इन्होंने ये बोला कि चाइना जो है आज के टाइम पर एक सबसे बड़ा थ्रेट है, चाइना को टैकल करना पड़ेगा और बहुत सारी कंट्रीज आपस में मिलकर काम कर रही हैं। अब हम नेटो के बारे में कुछ चीज़ें पढ़ेंगे। सबसे पहले तो नेटो क्या है इसके बारे में जान लेते हैं, फिर उसके बाद आगे चीज़ों को कवर करेंगे। ये नेटो बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो आपसे यहाँ पर जो क्वेश्चन बनेगा वो इसी पोर्शन से बनेगा। नेटो की फुल फॉर्म आपको देखने को मिलेगा नॉर्थ अटलांटिक अलायंस, बेसिकली इसको बोला जाता है। फुल फॉर्म क्या है इसको बोला यही जाता है। अब यहाँ पे ऑब्जेक्टिव है इसका नेटो का, वो ये है कि एक बेसिकली एक तो ये इंटर गवर्नमेंटल मिलिट्री अलायंस है, जो नॉर्थ अमेरिकन हो गए या फिर यूरोपियन कंट्रीज हैं, ये सब मिलकर इस नेटो के ग्रुप को बनाती हैं। इसके अंदर खासकर इनका ये कहना है कि अगर मतलब ये आप कह सकते हो नेटो के अंदर तीस कंट्रीज और तीस कंट्रीज के अंदर इतनी ज़्यादा सॉलिडेरिटी है, इनका कहना यह है कि अगर हम में से किसी एक कंट्री के ऊपर अटैक होगा तो समझ लो, ये समझ लेना कि सारी कंट्रीज के ऊपर अटैक हुआ है, सारी कंट्री इकट्ठा हो जाएंगी। तो नेटो का ये एक बहुत रोल काफ़ी बेहतरीन लगता है। उसके बाद नेटो का हेडक्वार्टर आपको ब्रसेल्स के अंदर देखने को मिलेगा जो कि बेल्जियम में है, और बेसिकली इसके हेडक्वार्टर को बोला गया है शेप, यानी supreme headquarter allied power Europe बोला गया है। ये एक हेडक्वार्टर है नेटो का एलाइड कमांडर ऑपरेशंस का। और 1967 से ही ये कहाँ पे लोकेटेड है, कैस्ट्यू के अंदर लोकेटेड है, जो कि बेल्जियम के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा।
ओरिजिन कैसा हुआ, नेटो बना कैसे? तो देखो जो नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी है इसको पहली बार साइन किया गया था 1949 में, ये आपको ध्यान रखना है। और बेसिकली यहाँ पर इसको as a alliance of Europe, European North American countries के तौर पर इसको बनाया गया था। और जो यूएसएसआर था, एक तरीके से जो रशिया था, उसको टैकल करने के लिए नेटो को बनाया गया था। इसके पीछे का पर्पज़ यही था। कितने मेंबर्स जो हैं आज के टाइम पर नेटो के अंदर आपको देखने को मिलेंगे, 30 मेंबर्स हैं इसके अंदर। और जो मॉन्टेनेग्रो है इसने ज्वाइन किया था 2017 में, और जो लास्ट कंट्री है जिसने नेटो को ज्वाइन किया है वो है नॉर्थ मैसेडोनिया, जिसने 2020 में ज्वाइन किया था। आपको इसके बारे में भी ध्यान रखना है। और जो 30 मेंबर कंट्रीज़ हैं, ये मैंने आपको बताया 30 कंट्रीज़ इसके अंदर 30 मेंबर हैं, वो सब अलग अलग जगह से बिलोंग करती हैं। दो तो नॉर्थ अमेरिका की हैं जैसे कनाडा और यूएस, ये नॉर्थ अमेरिका के हो गए। 28 कंट्री यूरोप से बिलोंग करती हैं। और तुर्की आपको देखने को मिलेगा, तुर्की यूरोप और एशिया के बीच में आती है, दैट इज़ वाई इसको यूरेशियन बोला जाता है। जो यूरोप और एशिया के बीच में कंट्री आती है उसको यूरेशियन कंट्री बोला जाता है। अब अगर हम बात करें ये कितने हो गए, 28 ये हो गया, और यहाँ पर आप कह सकते हो कि ये यूरोप के हो गए, और फिर दो कंट्रीज जो हैं आपको यहाँ पर नॉर्थ अमेरिका की देखने को मिल जाएंगी, कनाडा और यूएस। अब जो तुर्की है वो इसी, तुर्की जो है वो इस 28 के अंदर में ही आती है, ठीक है। उसके बाद इन ये इन्हीं 28 के अंदर और भी आपको तीन और कंट्रीज देखने को मिल जाएंगी, जैसे कि एस्टोनिया, लातविया, लिथुआनिया। और ये पहले आप कह सकते हो सोवियत यूनियन का मेंबर हुआ करते थे, यूएसएसआर के ही मेंबर हुआ करते थे। ओके, जब यूएसएसआर टूटा तो ये कंट्रीज अलग हो गई। नाउ क्वेश्चन ये है कि यूएसएसआर कब टूटा था, जरा नीचे कमेंट सेक्शन में इसका भी जवाब दो, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नाउ यहाँ पे अगर हम बात करें नेटो का जो आर्टिकल 5 है वो ये बोलता है कि अभी बिल्कुल वही चीज़ बताई है मैंने आपको कि देखो इन, मतलब इनका यह है कि अगर किसी एक कंट्री के ऊपर अटैक हुआ है तो मतलब कि सारी कंट्रीज़ के ऊपर अटैक हुआ है, इनका ये मानना है। और आज के टाइम पर ये लोग कौन कौन से एरियाज़ में वर्क करते हैं, अगर इनके ऊपर कोई भी अटैक हो, चाहे वो लैंड पर हो, सी पर हो, एयर पर हो या फिर साइबर स्पेस हो, ठीक है, इन चार कैटेगरीज में अगर किसी भी कंट्री के ऊपर अटैक होता है तो समझ लो सारी कंट्रीज के ऊपर अटैक हुआ है। लेकिन अभी हुआ क्या है इसके अंदर इन्होंने एक चीज़ और ऐड कर दी है, वो ऐड ये करी है कि दिसंबर 2019 में जो नेटो लीडर्स हैं उन्होंने डिक्लेयर कर दिया कि अपना जो ये स्पेस है इसके अंदर भी इनका अलायंस काम करेगा, स्पेस के अंदर भी ऐसी कोई दिक्कतें आती हैं तो यहाँ पर भी ये लोग वर्क करने वाले हैं साथ में मिलकर। और स्पेस से रिलेटेड कुछ लास्ट में एक इन्फॉर्मेशन दी गई है, वो ये है लगभग 2000 सैटेलाइट्स जो हैं आज के टाइम पर आपको पृथ्वी के आसपास देखने को मिलेंगी, और आधे से ज़्यादा जो है ये जो सैटेलाइट्स है, लगभग आप कह सकते हो हज़ार हज़ार या बारह सौ आसपास जो सैटेलाइट्स हैं वो ऑपरेट करती हैं सारी की सारी नेटो कंट्रीज। ऑब्वियसली बात है तीस कंट्रीज और तीसों काफ़ी ज़्यादा डेवलप्ड हैं, तो फिर यही जो है ऑपरेट करती हुई नजर आती हैं। और जो अस्सी कंट्रीज हैं उनकी बाकी जो सैटेलाइट्स आपको ये देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, काफ़ी इंपॉर्टेंट थी। आई होप आपको सभी आर्टिकल अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। ना इसी के साथ हम लोग लेक्चर को समाप्त करते हैं। अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को टेलीग्राम का लिंक दे रखा है, वहां से जाकर लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर लेना Daily Current Affairs के Video को देखने के लिए। मिलते हैं आप लोग उस नेक्स्ट Video में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।